Welcome back दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। मैं हूं याह्या नवाब। इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी साहित्य का एक टॉपिक है भक्ति काल, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे आज सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य। तो थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, इस इंपॉर्टेंट जो टॉपिक हैं वो पढ़ेंगे, हैंड रिटन नोट्स हैं उनके बारे में देखेंगे। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें और वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर चैनल के PlayList में जाएं, वहां पे न्यू बैच 2021 दिया हुआ है, उस PlayList में जाएं और पूरी वीडियोस देखें। सिलेबस कंप्लीट कराया जा रहा है वहां पे। और दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम, कोई समस्या हो रही हो तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे मेरे वीडियो में कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने आज के टॉपिक की, सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य की। तो दोस्तों आज हम शुरुआत करते हैं सिद्ध साहित्य की। नोट्स थोड़ा फ़ोटो खींचने में, स्कैन करने में क्लियर नहीं हो पाया है, तो उसके लिए थोड़ा सा मैं माफ़ी चाहूँगा। तो फिर भी मैं बोल रहा हूँ और दिख भी रहा है कुछ कुछ। तो यहाँ पे हम सिद्ध साहित्य की बात करेंगे 9वीं शताब्दी से, ठीक है। मंत्रों द्वारा सिद्धि प्राप्त करने की चेष्टा करने वाले साधक सिद्ध नाम से प्रसिद्ध हुए थे। मंत्रों के नाम से, ठीक है, मंत्रों द्वारा सिद्धि प्राप्त करने की चेष्टा करने वाले जो साधक थे, जो संत थे, जो साधु थे, वो सिद्ध कहलाए। इनका जो काल है वो 769 ईसा पूर्व से लेकर के 1200 ईसा पूर्व तक माना जाता है। इसमें अगर इनके समय की विकास की बात करें तो सबसे पहले बौद्ध, फिर महायान, हीनयान, जो परिवर्तन चाहते थे, जो परिवर्तन नहीं चाहते थे, जो मंत्रयान या वज्रयान के नाम से जाने गए, फिर मंत्रयान या वज्रयान, सहजयान, और फिर उसके बाद अगली जो उनकी पीढ़ी थी वो नाथ संप्रदाय, और उसके बाद नाथ संप्रदाय महासुखवाद विरोधी और योग समर्थक, इस तरह से इनका विभाजन हुआ, ठीक है। सबसे पहले बौद्ध हुआ, फिर महायान और हीनयान, दो उसमें विभाजित हुए। महायान वो थे जो परिवर्तन चाहते थे, लेकिन हीनयान जो थे जो परिवर्तन नहीं चाहते थे। फिर महायान को वज्रयान में विभाजित किया गया, एक शाखा आई वज्रयान, और फिर उसी वज्रयान की एक शाखा आई सहजयान, जो कि जिनकी जो अगली पीढ़ी थी, जो अगली संतानें थीं, जो आने वाले थे, वो बनाए नाथ संप्रदाय के नाम से। फिर उसके बाद नाथ संप्रदाय महासुखवाद और योग के समर्थक, महासुखवाद विरोधी और योग के समर्थक, ये दो भागों में बटे। सिद्ध में पहले, सबसे पहले सिद्धों में सबसे पहले सिद्ध है सरहपा।
सर का अर्थ है बाण। इनका विवाह एक बाण बनाने वाली लड़की से हुआ, इसलिए इनका नाम सरहपा पड़ा। ठीक है, अब सरहपा क्यों पड़ा तो ये देख लीजिएगा। सर का मतलब होता है बाण, और इनका विवाह जो है बाण बनाने वाली एक लड़की से हुआ था, इसलिए इनका नाम सरहपा पड़ा था, जिन्हें सरहपाद भी लोग कहते हैं। सिद्ध सरहपा प्रवर्तक सहज ज्ञान संप्रदाय के, जो सिद्ध सरहपा हैं वो सहज ज्ञान संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। यहाँ पे पा का शाब्दिक अर्थ है एक आदर सूचक शब्द है। ठीक है, सरहपा के शिष्य कौन-कौन से थे? शबरपा, लुईपा और कन्हपा, ये थे सरहपाद के शिष्य। फिर सरहपा की रचना के बारे में आता है कि दोहा कोश 1917, चर्यापद गीत कोश, ये इनकी रचना है। शबरपा की रचना है चर्यापद। फिर है सिद्धों की संख्या कितनी मानी गई है? 84। कितनी? 84 सिद्ध हुए हैं। राहुल सांकृत्यायन द्वारा 84 सिद्धों में लुईपा का स्थान सबसे ऊंचा और महान बताया गया है। लुईपा का कार्य सबसे संतोष संतोषजनक रहा है। हिंदी साहित्य में यह पहली काव्यधारा है जिसमें तीन महिलाएं, तीन महिलाओं की भूमिका रही है। पहली है मणिभद्रा, मेखलपा, लक्ष्मीकरा। ठीक है, मणिभद्रा, मेखलपा, लक्ष्मीकरा। वस्तुतः महिलाओं द्वारा साहित्य में लेखन यहीं से प्रारंभ हुआ था। मतलब महिलाओं के लिए साहित्य के जो द्वार खुले वो यहीं से खुले थे। कहाँ से? सिद्ध साहित्य से। मुनिदत्त एवं उदय वज्र ने सिद्धों की भाषा बताई, क्या? संधा या संध्या। ठीक है, सिद्धों की जो भाषा थी वो संधा या संध्या। कुछ लोगों ने सिद्धों की भाषा मागधी अवहट्ट भी कहा है। सिद्धों को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का कार्य जो किया था हरप्रसाद शास्त्री ने किया था 1916 में। हरप्रसाद ने बौद्ध गान ओ दोहा नाम से सिद्धों की रचना, ठीक है, बौद्ध ज्ञान ओ दोहा नाम से सिद्धों की रचनाएं प्रकाशित कराई थी। तभी से ये जो सिद्ध हैं, सिद्ध साहित्य है, वो प्रकाश में आया। दूसरा प्रयास किया था प्रबोध चंद बागची ने 1921 में। तीसरा प्रयास किया राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी काव्यधारा के नाम से 1944 में। सरहपा को पहला कवि माना है किसने? राहुल सांकृत्यायन सरहपा को पहला कवि मानते हैं। सिद्ध साहित्य के लेखन के पहले संपादन कार्य का शुभारंभ पाश्चात्य प्राच्यविद वेंडल में हुआ था। बाद में हरप्रसाद शास्त्री ने दोहा कोश और चर्या गीत में किया। तांत्रिक साधना सिद्धों का आविष्कार नहीं, बल्कि यह बौद्धों में, शैवों में और वैष्णवों में समान रूप से फैली थी, लेकिन बौद्ध तंत्र सबसे ज्यादा रहस्यमयी एवं विकृति परक थे।
वज्र का अर्थ है बौद्धों का शून्यवाद। वज्र का अर्थ है बौद्धों का शून्यवाद। बौद्धों को वज्र सत्व की संज्ञा मिली है। वज्र सत्व को समझना नैरात्म्य और निःस्वभाव को समझना है। नैरात्म्य का अर्थ है दिन रात, ऊंच नीच, तेरा मेरा की भावना से रहित, सब समान, मतलब सर्व समान का जो योग है वो है किसमें? नैरात्म्य का अर्थ है, मतलब सभी समान रूप से देखे जाएं, परखे जाएं, जाने जाएं। इस नैरात्म्य निःस्वभाव को प्राप्त करने के लिए सिद्धों ने तांत्रिक वामाचार को अपनाया था। वामाचार के मूल में स्त्री पुरुष का अबाधित असामाजिक संयोग है। तांत्रिक वामाचार का अर्थ है संभोग। इसका पौ, इसका पौरोहित्य नीच जाति की स्त्री करती है, जिन्हें भैखी योगिनी कहते थे। तीन चीजों को माना है, कौन कौन सी है तीन? प्रज्ञोपाय, पंचमकार, महासुखवाद। साधन स्त्री पुरुष, नैरात्म्य प्राप्त करने का जैसे मत्स्य, मांस, मद्य, मैथुन, मुद्रा। साध्य हो गया संभोग की चरम परिणति। ठीक है। सिद्ध ईश्वर को नहीं मानते थे, अनीश्वरवादी थे। भुवनेश्वर, पुरी और खजुराहो के मंदिर कला की दृष्टि से कितने भी महान क्यों ना हो, लेकिन इनमें महासुखवाद का प्रतिबिंब है। सिद्ध जहां तक जातिपाति प्रथा, ऊंच नीच, भेदभाव और बाह्य आडंबरों का विरोध करते थे, यह भूमिका उनकी निसंदेह प्रगतिशील है। सिद्धों की विवाह प्रथा में अनास्था लेकिन गृहस्थ जीवन में आस्था थी। यह एक विचित्र विरोधाभास है। कन्हपा लिखते हैं कि जिस तरह पानी में नमक विलीन हो जाता है, उसी तरह गृहिणी में चित्त लगाकर सामर्थ्य मतलब तत्व को प्राप्त किया जा सकता है। चर्यापद ये एक प्रकार के गीत होते हैं, सामान्यतः अनुष्ठानों और त्योहारों के समय गाए जाते हैं। कुछ चर्याकारों को योगेश्वर, योग के द्वारा ईश्वर भक्ति, और कुछ को अवधूत, अज्ञान का प्रक्षालन अर्थात जिसका अज्ञान समाप्त हो गया है कहा गया है। चर्याएं चर्याएं संध्या भाषा के दृष्टिकूटों में लिखी गई हैं, जिनके दोहरे अर्थ होते हैं, प्रतीकों और शब्दों के माध्यम से। दोहा कोशों की रचना परिनिष्ठ परवर्ती अपभ्रंश में हुई है, जबकि चर्यापदों की रचना अवहट्ट में हुई है।
फिर है नाथ साहित्य। नाथ साहित्य का अर्थ है प्रभु अधीश्वर स्वाभिपति स्वामीपति ईष्ट देव। नाथ ईश्वरवादी थे। नाथ की संख्या नौ थी, नौ नाथ। नाथ पंथ की दार्शनिकता सैद्धांतिक रूप से शैव मत से थी, लेकिन व्यवहारिक रूप से हठ योग के अधिक समीप थे। मूलतः हठ योग देह शुद्धि का साधन मात्र है। नाथ पंथ को सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, अवधूत संप्रदाय भी इनके नाम से जाना जाता है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा, हठ योग सिद्ध सिद्धांत पद्धति के अनुसार हठ शब्द का, हठ शब्द में हा का अर्थ है सूर्य और ठा का अर्थ है चंद्रमा। सूर्य से तात्पर्य प्राणवायु सांस लेना है और चंद्र से तात्पर्य है अपान वायु सांस छोड़ना है। इन दोनों के योग का अर्थ है हठ योग। इसलिए इसलिए ईड़ा और पिंगला नाड़ी को रोककर सुषुम्ना मार्ग में प्राण संचलित करने को भी हठ योग कहते हैं। रामकुमार वर्मा के अनुसार नवनाथों में पहले नाथ थे आदिनाथ, जिन्हें शिवजी का अवतार कहा जाता है। दूसरे हैं मत्स्येंद्रनाथ, जिसे मच्छंद्रनाथ भी कहते हैं। ये प्रवर्तक तथा प्रथम आचार्य भी माने जाते हैं। गोरखनाथ, गहिनीनाथ, चरपटनाथ, चौरंगीनाथ, ज्वालेंद्रनाथ, भरत भरतनाथ, गोपी चंद्रनाथ, ये नवनाथों के नाम हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने नाथ सिंतों के बानिया नामक शीर्षक से मत्स्येंद्र नाथ के कुछ हिंदी पदों का कुछ संकलन किया हुआ है। डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्धवाल ने योग प्रवाह शीर्षक में मत्स्येंद्र नाथ के कुछ हिंदू पदों, हिंदी पदों का संकलन किया है। मत्स्येंद्र नाथ का वास्तविक नाम है विष्णु शर्मा। मत्स्येंद्र की पूजा का नाम पिपलीश देव है। मत्स्येंद्र का गुप्त नाम है भैरवानंद। मत्स्येंद्र जी का गुप्त नाम, मत्स्येंद्र जी का असम में लोहिया प्रदेश इनका जन्म स्थान माना जाता है। मत्स्येंद्र नाथ की जो रचना है वो कोल ज्ञान निर्णय, भाषा संस्कृत और देशी संस्कृत में अवेलेबल है, लोक ज्ञान निर्णय के नाम से है। मत्स्येंद्र नाथ के गुरु के बारे में पूछा जाता है कि जालंधर नाथ मत्स्येंद्र नाथ के गुरु हैं और इनके शिष्य हैं गोरखनाथ, चरपटनाथ, चौरंगीनाथ और इनकी रचना है प्राण संकली। गोरखनाथ ने अपने गुरु मत्स्येंद्र नाथ का उद्धार कदली प्रवेश या वाम मार्गीय साधना से किया है, क्योंकि इनके गुरु गोरखनाथ स्त्री स्त्री मोह में पड़ गए थे।
गोरखनाथ मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य थे। ये मध्य युग के प्रसिद्ध धार्मिक नेता माने जाने माने जाते थे। नाथ योगियों में सबसे अधिक प्रतिभाशाली भी थे। हिंदी साहित्य में शिव भक्ति परंपरा की शुरुआत गोरखनाथ ने ही गोरखनाथ ने ही की थी। गोरखनाथ का मूल स्थान है गोरखपुर, उत्तर प्रदेश, किंतु इनके मतों का अधिक प्रचार व प्रसार राजस्थान एवं पंजाब में हुआ था। मिश्र बंधुओं ने गोरखनाथ को हिंदी गद्य का प्रथम लेखक माना है। ठीक है, मिश्र बंधुओं ने गोरखनाथ को हिंदी गद्य का प्रथम लेखक माना है। शंकराचार्य ने शंकराचार्य के बाद इस युग में कोई भी इतना प्रभावशाली और महामानवित पुरुष भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ है। ये कथन है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का। भक्ति आंदोलनों के पूर्व सबसे अधिक शक्तिशाली धार्मिक आंदोलन गोरखनाथ का भक्ति मार्ग है। गोरखनाथ अपने युग के सबसे बड़े नेता थे। गोरखनाथ का जो समय है वो राहुल सांकृत्यायन के अनुसार 845 ईस्वी, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार 9वीं शताब्दी, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल के अनुसार 11वीं शताब्दी, रामचंद्र शुक्ल और रामकुमार वर्मा के अनुसार 13वीं शताब्दी है। और जो सर्वमान्य मत है वो रामचंद्र और रामकुमार वर्मा जी का है, 13वीं शताब्दी। नाथों की सबसे बड़ी कमजोरी उनका रूखापन एवं गृहस्थ के प्रति अनादर भाव है। गोरखवाणी छपवाई थी किसने? पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने। गोरख जगायो जोग और भक्ति भगायो लोग, ये कथन है तुलसीदास जी का। नाथ भक्ति विरोधी थे लेकिन ईश्वरवादी थे। नाथ तीन चीजों पर बल देते थे, योग मार्ग, गुरु महिमा, पिंड ब्राह्मण, कण कण में भगवान है, ऐसा मानना था। नाथपंथियों के यहाँ ब्रह्मा की प्राप्ति के लिए पक्षपात विनिर्मुक्त होना आवश्यक है। पक्षपात विनिर्मुक्त का अर्थ है देह अभिमान से मुक्ति। हिंदी की रचना में गोरख की भाषा, गोरखनाथ जी की भाषा सदुक्कड़ी है। सदुक्कड़ी भाषा खड़ी बोली के साथ प्रादेशिक बोली का मिश्रण होती है। रामचंद्र शुक्ल जी ने नाथों एवं सिद्धों की रचना की साहित्यिक कोटि में नहीं रखा है। ठीक है, योग धारा काव्य साहित्य की कोई धारा नहीं हो सकती। कुछ शोधियों ने सवाल उठाया है कि भक्ति धारा को भक्ति धारा हो सकती है तो योग धारा क्यों नहीं हो सकती। उत्तर स्वरूप साहित्य की कुछ शर्तें होती हैं, जैसे संवेदना, कल्पना, आंतरिक रचना और योग में इन तीनों में से कुछ नहीं है, इसलिए भक्ति धारा को माना है और योग को नहीं माना है। ऐसा कहा है किसने? रामचंद्र शुक्ल का मत है। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत।